राहुल गांधी ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला बोला और कहा है कैश मुक्त भारत दरअसल मजदूर, किसान, छोटा व्यापारी मुक्त भारत है। सर, जब अर्थव्यवस्था की बात कर रहे थे पार्ट 1, उसमें उन्होंने सीधे हमला बोला था कि आर्थिक नीति गरीब लोगों के लिए नहीं है। आज उन्होंने फिर कहा है कि कैश मुक्त भारत की जो आप परिकल्पना दे रहे हैं, आपकी सरकार जो दे रही है, दरअसल वो मजदूर, किसान, छोटा व्यापारी मुक्त भारत की परिकल्पना है।
मुझे लगता है इन विषयों को समझने के लिए राहुल गांधी को थोड़ा सा स्टडी करना पड़ेगा। राहुल गांधी जी के सलाहकारों में थोड़ा सा तब्दीली करना पड़ेगा। कैश मुक्त की बात कौन कर रहा है? इस देश में कैश, छोटे पैसे बड़े पैसे ये सभी चल रहे हैं। हाँ, ब्लैक कैश की बात हो रही है जो राहुल गांधी जैसे लोगों के पास है। ब्लैक कैश उसके हिमायती हैं राहुल गांधी जी। तो मुझे लगता है कि कैश और ब्लैक कैश में अंतर तो समझना ही पड़ेगा। और वर्तमान में पूरे दुनिया में किसी का 33% जीडीपी गिरा, किसी का 32% गिरा, किसी का 30% गिरा, और एक भारत है जो मात्र इस कोरोना संकट में मात्र 23% की गिरावट देखने को मिली, जो कि इस साल के अंत तक बहुत छलांग भी लगाएगी। तो ये उसी नीति का परिचायक है कि इतने बड़े संकट में भी हम खड़े रहे। और आज गांव-गांव, चाहे वो मजदूर हों या कहीं भी हों, आज उनको काम करने के लिए पंचायत स्तर पे काम हो रहा है। ये उसी नीति का नतीजा है।
लेकिन वो कह रहे हैं कि जीडीपी की गिरावट के अलावा नोटबंदी ने देश की असंगठित अर्थव्यवस्था को बर्बाद किया है।
ये विषयों को शायद वो बिना समझे बोल देते हैं। हम भी जानते हैं हम इसके महारत हासिल नहीं, हम आए तो स्टडी कर रहे हैं। और जब से इस देश में नोट बदली हुई, नोटबंदी तो हुई नहीं, नोटवा तो खाली बदलना था। अब बदलने में पता नहीं इन लोगों को क्या समस्या हो गई, तो बदलना उसी के लिए मुश्किल है जिसका शुद्ध नहीं है। बाकी ये देश उस नोट बदली के बाद से बहुत छलांग लगाया है। और इस कोरोना संकट की बात छोड़ दे तो हम बहुत जल्दी आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्य को पाने वाले हैं।
लेकिन सर, सवाल तो उठता है ना कि जीडीपी लगातार गिर रही है, अगर 23% माइनस 23% भी है तब भी एक बड़ा सवाल है।
लेकिन सवाल है कि अमेरिका जैसे देशों का भी 33% जीडीपी गिरा, बड़े बड़े फ्रांस स्पेन का भी जीडीपी जो है, पर्टिकुलर देश का मैं डाटा वाइज नहीं बता सकता, लेकिन पूरे दुनिया में हम लोगों के समकक्ष एक ब्रिटेन रहा है, बाकी 21% उसका गिरा। तो जब दुनिया का संकट है तो उसमें तो एवरेज देखना पड़ेगा किसका कितना गिरा। तो जो डेवलप्ड कंट्री है उनके 33% जीडीपी गिरी, तो भारत 23% पर संभल गया, तो इसका मतलब बहुत बड़ी बात है। ये शायद राहुल गांधी जी का जो मन है ना पूर्वाग्रही, वो नहीं समझ पाएगा।
धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। ये थे manoj tiwari जी, साफ तौर पर कह रहे हैं राहुल गांधी जी को अर्थव्यवस्था भी और समझने की ज़रूरत है। कैमरामैन वरुण के साथ नीरज पांडे, ABP news, Delhi.